For more information please visit our website www.scienceworld.in. You can motivate us to do more by liking, sharing our INSTAGRAM and FACEBOOK page. Also don't forget to subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get notifications of new videos.
Hello everyone, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज। ये आपका अपना फेवरेट चैनल ScienceWorld। आज हम डिस्कस करने वाले हैं class 11th chapter number 5 laws of motion का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, और वो क्या है? Connected motion. जैसा कि हमें नाम सुनने के बाद भी कुछ क्लियरिटी हो रही है, Connected motion मीन्स दो बॉडी के बीच में कनेक्शन, जिसमें से हम एक बॉडी को लाइटर वेट में कंसिडर करने वाले हैं, दूसरी बॉडी को थोड़ा हैवियर लेने वाले हैं। अब देखिए, जैसे कि आपने देखा है एक पुलिस सिस्टम होता है, या आपने देखा होगा आ, कोई कुआँ जिसमें आप पानी निकालते हैं, बकेट की हेल्प से आप पानी को बाहर निकालते हैं। लेकिन उसमें भी दो तरह की जनरल वैरायटी होती है। क्या होता है ना कि आपने कुएँ में सीधा रस्सी डाली हुई है और आप पानी को खींच रहे हैं, ठीक है। दूसरा सिस्टम जो हमारे टॉपिक से मैच करता है वो क्या है कि आपने कुछ ऐसा देखा होगा वेल्स वगैरह में कि आपका एक पुले लगा हुआ है, एज एक रोटर टाइप से लगा हुआ है, है ना, कोई आपने लकड़ी के ब्लॉक्स के ऊपर उसको अरेंज किया हुआ था। अब जो आपकी रस्सी थी जिसको आप इस्तेमाल करने वाले हैं बकेट को खींचने के लिए, पानी को बाहर निकालने के लिए, तो आपने क्या किया, उस रस्सी को उस पुले के ऊपर सिंगल टर्न दिया और फिर उसको बकेट से अटैच करके कुएँ में डाला हुआ है। तो ये एक तरीका हुआ, ठीक है। तो उस रोटर की मदद से, उस पुले की मदद से आप आसानी से उसको खींच पाते हैं और पानी को बाहर निकाल पाते हैं। कुछ इसी तरह का अरेंजमेंट है कहाँ पर, हमारे टॉपिक Connected motion में। वो डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा, जिसमें हमें क्या कंसिडर करना है, फ्रिक्शनलेस पुले है। दूसरी चीज़, दो बॉडी हम कंसिडर करने वाले हैं, हैवियर मास और लाइटर मास, कम वजन और ज़्यादा वजन, दो अलग अलग बॉडी जो जुड़ी हुई हैं, किससे, एक स्ट्रिंग से। स्ट्रिंग इन एक्सटेंसिबल स्ट्रिंग है, ठीक है। अब इस टॉपिक के जरिए हमें दो चीज़ें फाइंड करनी है, एक्सेलरेशन और टेंशन। टेंशन क्या होता है, अब हम डिस्कस करते हैं थोड़ा सा एक introduction टेंशन के लिए। टेंशन क्या एक तरह की फोर्स होती है जो स्ट्रिंग में डेवलप होती है, किसी भी स्टील वायर, कोई भी आपके पास वायर है, कोई स्ट्रिंग है, उसमें डेवलप होती है, ठीक है। अब बात आती है ये जो टेंशन है इसको हम एक तरह से फोर्स भी बोल सकते हैं। टेंशन क्या होती है, एक तरह की फोर्स होती है जो किसी स्ट्रिंग में डेवलप होती है जब भी आप किसी स्ट्रिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं किसी चीज़ को खींचने के लिए, ठीक है। अब बात आती है कि टेंशन फोर्स कितनी होगी किसी एक स्ट्रिंग में अगर आप उसमें पुले सिस्टम कुछ मेंटेन करके चल रहे हैं। जैसे कि हमने एक स्टार्टिंग में एग्जांपल लिया समझने के लिए कि भाई आपका एक वेल टाइप से कुछ है, आ, कोई कुआँ है और वहाँ पर आप किसी चीज़ को निकाल रहे हैं, पुले वाले सिस्टम का आपने इस्तेमाल किया, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक डायग्राम ड्रॉ करने वाले हैं, जिस डायग्राम के जरिए हमें क्लियर हो पाएगा कि हाँ भाई कौन सी चीज़ हल्की ले रहे हैं, कौन सी भारी ले रहे हैं ना, कौन कौन सी फोर्स है यहाँ पर जो अप्लाई हो रही हैं।
देखिए ज़रा आप डायग्राम को, और ये कोई हमारा एक सर्कल है, एज अ रोटर मान लेते हैं इसको। ये हमारा कोई सर्कल है ना। सबसे पहले जो आप बनाएंगे यहाँ पर आप इस तरीके से दिखा दीजिए, इसको हैवियर बॉडी ले लेते हैं। चलिए देखिए, ये कोई आपके पास एक रोटर है, एक पुले। अब यहाँ पर आपने क्या किया, एक स्ट्रिंग लिया, इस स्ट्रिंग को इसके ऊपर से टर्न कराया और यहाँ पर ऐसे छोड़ दिया। दो आपने ब्लॉक लिए, ब्लॉक फर्स्ट, ब्लॉक सेकंड। दो ऑब्जेक्ट हैं, M1 और M2। इसको हम हैवियर कंसिडर कर रहे हैं ना, ये हैवी है, काफ़ी भारी है। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि ये ऑब्जेक्ट हैवी है, ये ऑब्जेक्ट आपका काफ़ी हल्का है। इसको हम मानकर चल रहे हैं M1, ठीक है, ये M2। तो M1 हैवियर है M2 से। M1 mass of first object greater है मास ऑफ सेकंड ऑब्जेक्ट से। जब ऐसा होगा तभी आप इस लाइन को थोड़ा नीचे तक डालेंगे और इसको थोड़ा ऊपर रोक देंगे इसको, जिससे कि डायग्राम देखकर क्लियर हो जाए कि हाँ भाई इसका मास ज़्यादा है और इसका मास कम है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि फोर्स, ठीक है, वेट, वेट एक तरह की फोर्स होती है जो डाउनवर्ड एक्ट करती है, और वेट के लिए फार्मूला क्या लिया जाता है, W is equal to M G, mass into gravity. M one G, M two G. तो ये एक फोर्स जो डाउनवर्ड एक्ट कर रही है, ये एक फोर्स जो डाउनवर्ड एक्ट कर रही है। भाई वेट तो हमेशा डाउनवर्ड ही एक्ट करता है, उसमें कोई ऑप्शन भी नहीं है, है ना। लेकिन जैसे कि हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया, टेंशन, टेंशन एक वो फोर्स जो सेंटर की तरफ अप्लाई होती है। टेंशन एक वो फोर्स जो किसी स्ट्रिंग में डेवलप होती है जब कोई दो बॉडी किसी एक स्ट्रिंग से कनेक्ट होती हैं और दोनों ही एक दूसरे पर फोर्स लगा रहे हैं, दोनों ही ऑब्जेक्ट एक दूसरे पर फोर्स लगा रहे हैं, लेकिन वो बंधे हुए हैं किसी स्ट्रिंग से, किसी रस्सी से, ठीक है। कोई मेटल वायर भी हो सकती है, कोई आपके पास जनरल रोप भी आप यूज़ कर सकते हैं उसमें ना, कोई रस्सी यूज़ कर सकते हैं। अब बात आती है कि ये जो टेंशन फोर्स है ये सेंटर की तरफ अप्लाई होती है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर आप एरो से दिखाएंगे उसको। ये एरो बहुत ज़रूरी है जो आपको इंडिकेट कराता है कि भाई टेंशन फोर्स किधर लग रही है। टी सिंबल है टेंशन फोर्स के लिए, सेंटर की तरफ, ये भी सेंटर की तरफ। और स्ट्रिंग कैसा है, इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग है, ठीक है। अब बात आती है कि ये ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ धीरे धीरे खिसकता जा रहा है, ठीक है। मोशन कैसा हो रहा है इसका, डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है, और इसका मोशन कैसा हो रहा है, ऊपर की तरफ हो रहा है, ठीक है। अब जो जनरल फोर्स होती है वो हमें यहाँ पर समझनी होगी कि भाई F net effective force downward, net effective force इस वाले केस के लिए अपवर्ड, ठीक है। तो यहां पर ये ऑब्जेक्ट अल्टीमेटली मास ज़्यादा होने की वजह से डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, डाउनवर्ड मूव कर रहा है, और ये ऊपर की तरफ खिंच रहा है क्योंकि दोनों ही एक स्ट्रिंग से जुड़े हुए हैं। Connected motion, connected motion में हमें दो चीज़ें फाइंड करनी होती हैं, एक्सेलरेशन और टेंशन फोर्स। जो स्ट्रिंग में टेंशन फोर्स डेवलप हो रही है कि भाई कितनी टेंशन फोर्स यहाँ पर डेवलप होती है, उसको फाइंड करने के लिए हमें एक फार्मूला ड्राइव करना है। तो connected motion derivation के जरिए या connected motion के टॉपिक के जरिए हम कुछ ऐसे दो फार्मूले निकालने वाले हैं, जो एक फार्मूला हमारी मदद करेगा एक्सेलरेशन को फाइंड आउट करने के लिए और दूसरा जो फार्मूला है वो हमारी मदद करता है टेंशन, एक तरह की फोर्स जो स्ट्रिंग में डेवलप होती है। जैसे कि हमने स्टार्टिंग में एक कुएं का एग्जाम्पल लिया, एक वेल का एग्जाम्पल लिया, जिसमें आपने एक पुलिस सिस्टम मेंटेन किया हुआ है, ठीक है, और उसके ज़रिए आप क्या कर रहे हैं, किसी रस्सी को टर्न कराते हैं और बकेट में अटैच करके उसको कुएं में डाल देते हैं। दूसरा जो एंड होता है, सेकंड एक्सट्रीम एंड जो होता है, वहां पर आप उसको रस्सी को खींच रहे हैं, ठीक है। तो वहां पर उस रस्सी में, उस स्ट्रिंग में कितना टेंशन डेवलप होता है, कितना तनाव, टेंशन मीन्स तनाव, ये तो हम सब जानते ही हैं ना। तो टेंशन क्या है, एक फोर्स जो उस स्ट्रिंग में डेवलप हुई, लेकिन फाइंड करना तो एक बाद की बात है, पहले तो हमें वो फार्मूला मालूम होना चाहिए। अब वो फार्मूला कैसे फाइंड आउट करेंगे इस डेरिवेशन में, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। जनरल इसकी बहुत सारी एप्लीकेशन देखने को मिलती हैं, जैसे कि हमने एक, आ, वेल वाले केस में उसको समझाया। तो इस डायग्राम से आप वो दोनों चीज़ें फाइंड कर सकते हैं, एक्सेलरेशन और टेंशन। ठीक है, इसको थोड़ा हाईलाइट कर लेते हैं। आप ज़रूरी नहीं है कि m1 को ही ग्रेटर कंसीडर करेंगे, कुछ भी आप ले सकते हैं, जैसा आप कंसीडर करेंगे उसी के हिसाब से डायग्राम में चेंज कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर हमने m1 को आ, मान लिया कि भाई फर्स्ट ऑब्जेक्ट है जिसका मास ज़्यादा है और इन कंपैरिजन सेकंड वाले के। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में हमें क्या करना होता है, दोनों ही केसेस में दोनों ही लोकेशन पर नेट इफेक्टिव फोर्स निकालनी होती है। नेट फोर्स, अच्छा देखिए नेट फोर्स का मतलब क्या होता है, सिंपल अगर हम समझते हैं तो आप ये कह सकते हैं नेट मतलब कुल मिलाकर। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपके पास आ, दो ब्लैक पेन है, आप जो घर से लेकर चले और उस रास्ते में, ठीक है, एग्जाम रूम तक पहुंचने से पहले पहले क्या हुआ, एक पेन आपका गिर जाता है। तो अब कुल मिलाकर एट प्रेजेंट एग्जाम रूम में आपके पास कितने पेन हैं, सिंगल पेन है ना भाई, ठीक है आपके पास दो पेन थे, तीन थे, चार, जितने भी पेन थे, पर अभी फिलहाल कितने हैं। ठीक है, तो बात ये आती है, जैसे कि आप एक और एग्जांपल ले सकते हैं, मार्कशीट में आपके मार्क्स देखे गए, कितने मार्क्स हैं, ये सब चीज़ें नहीं कि भाई हम बीमार हो गए थे एग्ज़ाम से पहले, या सिलेबस बड़ा टफ था, या टॉपिक्स बड़े हार्ड थे, या ये था वो था, ये सब चीज़ें नहीं, कुल मिलाकर नेट रिजल्ट। ठीक है, तो इसी तरीके से यहाँ पर भी कहा जाता है कि कोई बॉडी नीचे मूव कर रही है, ऊपर मूव कर रही है, तो दोनों ही अलग-अलग लोकेशन पर आपको net effective force find out करनी है कि कौन सी चीज़ किस में से रिड्यूस होनी चाहिए। इसके लिए आपको डायग्राम बड़ा हेल्प करने वाला है। ठीक है, अब देखते हैं इसमें क्या-क्या पॉइंट्स बन सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर कुछ, अ, सिंबल्स डाल देते हैं, जैसे कि एक्स वाई, ठीक है, एट एक्स एट वाई। अब हमें देखिए दो इक्वेशन बनानी है ना, net force, net force कितनी होगी x पर, यहां पर सेकंड ऑब्जेक्ट पर, है ना। तो सेकंड ऑब्जेक्ट वाले केस में कितनी इफेक्टिव फोर्स है, नेट फोर्स क्या होगी। अब सोचिए, अब डोमिनेंट कौन है, प्रभावी कौन है, कौन सी फोर्स डोमिनेंट है, टेंशन या एम टू जी, ये एक तरह की फोर्स है, ठीक है ना, वेट है। तो टेंशन और वेट में से ज्यादा प्रभावशाली कौन रहा, टी, टेंशन, ठीक है। टेंशन एक वो फोर्स जो अपवर्ड इंडिकेशन कर रही है और बॉडी को अल्टीमेटली किधर मूव करना पड़ रहा है, वो बात ठीक है, उससे कनेक्टेड है, ठीक है। तो अल्टीमेटली कुल मिलाकर बॉडी यहां पर इस लोकेशन पर एक्स वाले पॉइंट पर ऊपर की तरफ मूव कर रही है, जिसका मतलब क्या है कि T minus M two G, ठीक है, क्योंकि ये दो फोर्सेज हैं, T और ये weight, T means tension force, तो टेंशन फोर्स में से रिडक्शन करना होगा M two G means weight का, ठीक है। तो टेंशन में से जब आप वेट को रिड्यूस करते हैं तो जो फोर्स बचती है वो नेट इफेक्टिव फोर्स होती है, ठीक है, दोनों ही केसेस में। तो नेट फोर्स कितनी होगी, इसका सिंबल हमने F ले लिया है, और T minus T minus M two G. इसी तरीके से नेट फोर्स F कितनी होगी, अब देखिए आप Y वाली लोकेशन पर है ना, इस वाले पॉइंट पर, यहां पर डोमिनेंट कौन है, टेंशन फोर्स या वेट। यहां पर डोमिनेंट है वेट, क्योंकि बॉडी अल्टीमेटली नीचे की तरफ मूव कर पा रही है, ठीक है ना। तो M1G में से टेंशन को रिड्यूस करेंगे आप, M1G में से माइनस करेंगे आप T, टेंशन फोर्स को। अब इसके सिंबल्स को थोड़ा क्लियर करके लिखते हैं। देखिए जो नेट फोर्स है ना, नेट फोर्स मींस कुल मिलाकर जो फोर्स है, फोर्स का जो जनरल फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, mass into acceleration, mass into acceleration. तो फोर्स के प्लेस पर हम क्या लिखने वाले हैं, M two A is equal to T minus M two G, ठीक है। इसी तरीके से यहां पर ये फर्स्ट बॉडी की बात चल रही है, M one A is equal to, देखिए सेम है बिल्कुल, बस यहां पर सेकंड बॉडी है, यहां पर फर्स्ट बॉडी है। M one A is equal to M two G minus का टी। तो ये हमारे पास दो इक्वेशन तैयार हो गई हैं जो हमने इस डायग्राम की हेल्प से, ठीक है, बनाई हैं। इसको कुछ ऐसे आप हाईलाइट कर दीजिए, थोड़ा ध्यान रहेगा कि हाँ भाई ये दो अलग अलग इक्वेशन है हमारे पास।
Net force M one A is equal to M one G minus T. इसको हाईलाइट कर देते हैं यहाँ पर। ये फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास आ गई है और इसको हम कुछ भी आप नंबर डाल दीजिएगा क्योंकि आगे हमें अभी क्या फाइंड करना है, एक्सेलरेशन और टेंशन फोर्स। ठीक है, तो इक्वेशन फर्स्ट, ये इक्वेशन सेकंड, इक्वेशन जो हमने नंबर उसी के अकॉर्डिंग डाल दिया ना, फर्स्ट बॉडी सेकंड बॉडी। यहां तक क्लियर हुआ। अभी तक देखिए हमने क्या समझा है कि भाई Connected Motion क्या है। Laws of motion chapter number 5 class 11th के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है Connected Motion। Connected Motion का मतलब है कि कोई दो बॉडी हैं जो आपस में किसी स्ट्रिंग के जरिए कनेक्ट हैं। इसको समझने के लिए हमने एक एग्जांपल लिया कि भाई जैसे हमने कुआं देखा होगा, है ना, ठीक है, कुआं तो सब जानते ही हैं। तो उसमें क्या होता है ना, अलग अलग तरह की स्ट्रक्चर्स होती हैं, लेकिन उसमें आपने देखा होगा जनरली दो तरह से वहाँ पर सिस्टम हमें देखने को मिलता है कि जैसे कुएं में से पानी निकालना है तो हम क्या करते हैं, जनरली एक रस्सी लेते हैं, रस्सी के एक किनारे पर बकेट को, बाल्टी को बांध दिया जाता है और उसको कुएं में डाल देते हैं। फिर दूसरे सिरे को हमने क्या किया, ऐसे पकड़कर खींचना स्टार्ट किया। काफ़ी लोडिंग होती है, वर्टिब्रा कह देता है कि भाई ठीक है बस पॉसिबल नहीं है, बहुत लोड पड़ता है ना बैकबोन पर। लेकिन एक दूसरा तरीका physics के हिसाब से आपने क्या किया, एक वुडन स्ट्रक्चर ली और ट्रायंगुलर उसमें स्ट्रक्चर मेंटेन की, एक सेटअप तैयार किया, बीच में क्या किया, एक रोटर सा लगा दिया, पुले बोलते हैं उसको हालांकि। तो उसमें आपने फिर कोई रस्सी ली, रस्सी को ऐसे टर्न कराया और दूसरे सिरे को बकेट से बांधकर कुएं में छोड़ दिया। जो एक सिरा था उसको साइड में कहीं पर बांध दिया। जब आपको पानी निकालना हुआ तो आपने क्या किया, इस वाले सिरे को पकड़ा और ऐसे खींचना स्टार्ट कर दिया टुवर्ड ग्रेविटी, ठीक है। और अगर हम ऐसे निकाल रहे हैं अगेंस्ट ग्रेविटी, तो ग्रेविटी के अगेंस्ट काम कर रहे हैं तो बड़ा लोड पड़ता है, ग्रेविटी की तरफ काम कर रहे हैं तो ग्रेविटी कहती है चलो ठीक है मेरा फेवर कर रहा है तो ठीक है लोड कम डालते हैं इसमें, ठीक है। इस तरह का लॉजिक होता है। सेम यही सिचुएशन यहां पर भी है, ठीक है। अब हमने यहां पर क्या किया, दो बॉडी कंसिडर की, फर्स्ट ऑब्जेक्ट और कोई सेकंड ऑब्जेक्ट। हमने मान लिया, आप चेंज भी कर सकते हैं, हमने मान लिया कि भाई जो फर्स्ट बॉडी है ना थोड़ा सा भारी है, हैवी है, एम वन ग्रेटर है किससे, एम टू से, तो सेकंड ऑब्जेक्ट का मास हमने कम कंसिडर किया हुआ है। तो ऐसे में क्या होगा, जाहिर सी बात है जो वेट है, वेट तो डाउनवर्ड ही एक्ट करता है, चाहे मास कम हो चाहे मास ज़्यादा हो। तो वेट का फॉर्मूला क्या होता है, M G, mass into gravity. Weight एक तरह की फोर्स होती है जो हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड एक्ट करती है, टुवर्ड ग्रेविटी एक्ट करती है। तो यहां पर एम वन जी नीचे की तरफ दिखाएंगे आप, एम टू जी वो भी नीचे की तरफ दिखाएंगे, लेकिन ज़्यादा मास होने की वजह से ये जो ऑब्जेक्ट है ना, फर्स्ट ऑब्जेक्ट, ये नीचे की तरफ खिसकने लगता है और इसी से बंधा हुआ है किसी स्ट्रिंग के जरिए, एक ऐसा स्ट्रिंग जिसमें टेंशन फोर्स डेवलप हो रही है, एक तनाव आ रहा है, रस्सी में खिंचाव होता है ना, तो तनाव होता है ना, उस तनाव को क्या बोलते हैं, टेंशन फोर्स बोलते हैं। तो उस टेंशन फोर्स की वजह से क्या होगा, टेंशन फोर्स हमेशा क्या होती है, सेंटर की तरफ अप्लाई होती है। यहां से भी इधर देखिए एरो डाला हुआ है और यहां से भी, लेकिन ये बंधे हुए हैं दोनों ऑब्जेक्ट, इसलिए धीरे धीरे ऊपर की तरफ खिंचना स्टार्ट हो जाएगा। अब हमने कहा कि भाई ऐसा करते हैं कि एक्स पोजीशन पर और वाई पोजीशन पर, जहां पर हम ये दो ऑब्जेक्ट को कंसीडर कर रहे हैं, ये मास ज़्यादा है, इसका मास कम है, तो यहाँ पर नेट इफेक्टिव फोर्स कुल मिलाकर जो फोर्स है उसको देखते हैं कि वो कितनी है। तो हमने क्या किया, एक्स पोजीशन पर, तो हमने क्या किया, वाई पोजीशन पर नेट फोर्स कैलकुलेट की और एक्स पोजीशन पर नेट फोर्स कैलकुलेट की। ठीक है, नेट फोर्स का मतलब कुल मिलाकर, कोई ज़्यादा है तो उसमें से आप कम वाले को रिड्यूस कर दो, तो कितनी बची, वो नेट फोर्स होती है। तो जब आप देखेंगे ना ध्यान से एक्स वाली पोजीशन पर, तो नेट फोर्स क्या है, डोमिनेंट कौन है, टेंशन फोर्स या वेट वाली फोर्स? भाई जो डोमिनेंट है वही तो दूसरे को खींच पाएगा ना। ठीक है, तो टेंशन फोर्स में से इसका रिडक्शन किया एक्स लोकेशन पर, यहां पर टेंशन फोर्स में से हमने एम टू जी इसका रिडक्शन कर दिया, तो बचा क्या, नेट फोर्स। नेट फोर्स का सिंबल हम क्या ले रहे हैं, एफ, और एफ का जनरल फार्मूला क्या होता है, मास इंटू एसेलरेशन। ठीक है, तो सेकंड बॉडी की बात चल रही है ना, तो हमने इसको डाल दिया कि हाँ भाई ये एक इक्वेशन बन गई है। इसी तरीके से वाई पोजीशन पर आपने लिया कि भाई टेंशन फोर्स इस बार डोमिनेंट नहीं है, जो प्रभावशाली होता है ना, ठीक है, उसी का नाम आता है, प्रभावशाली का ही नाम आता है। ये हम रिवाइज कर रहे हैं, बताया किसने था, ग्रेगर जॉन मेंडल ने। ग्रेगर जॉन मेंडल, जिन्होंने प्रभावी के नियम लॉ ऑफ डोमिनेंस के बारे में अच्छी खासी स्टेटमेंट भी दी, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो वाई पोजीशन पर टेंशन फोर्स डोमिनेंट नहीं है, वेट वाली फोर्स जो है वो डोमिनेंट है, और डोमिनेंट में से ही रेसेसिव को रिड्यूस किया जा सकता है। और जब आप रेसेसिव वाले पार्ट को रिड्यूस करते हैं, सब्सट्रैक्ट करते हैं, तो जो बचता है, जो फाइनली आपके पास बचा, वो क्या है, net effective force, net force. ठीक है, तो net force is equal to में वाई वाली लोकेशन पर M one G, M one G minus T. तो ये दो इक्वेशन हमारे पास तैयार हो गई हैं। अब हमें क्या करना है, दोनों को ऐड कर देते हैं, ठीक है, देखते हैं क्या निकलता है। On adding first and second equation, ठीक है, अगर हम ऐड करते हैं फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को, तो देखिए क्या चीज यहां पर हम फाइंड कर पाएंगे।
देखिए जरा ध्यान से, एम टू ए में हमें ऐड करना है किसको, एम वन ए को। कुछ कॉमन आ रहा है क्या? आ सकता है कॉमन, तो कॉमन ले लेंगे हम उसमें, ए बाहर आ जाएगा और आपका M one plus M two, ठीक है। वैसे तो आपको क्या करना है, आगे स्टेप्स को थोड़ा खोल कर लिखना है, ठीक है। बाकी मैंने ये सिंपल है, इसको डायरेक्ट कर दिया है कि एम टू ए और एम वन ए जब आप ऐड कर रहे हैं तो दोनों चीज़ें क्या होंगी, सिंप्लीफाई हो जाएंगी और आप ए बाहर निकाल सकते हैं। तो अंदर क्या बचेगा, M one plus M two is equal to का साइन लगाएंगे। अब देखिए आप T minus M two G और यहां पर क्या है M one G minus T. तो क्या टी यहां पर हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए, बताइए आप, सिंपल मैथ्स। तो टी यहां से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, प्लस माइनस के बेस पर। और बचेगा क्या हमारे पास, एम वन जी और यहां पर माइनस का एम टू जी। तो यहां से आप क्या कॉमन ले सकते हैं कुछ, बिल्कुल यहां से आप जी कॉमन ले लीजिए, है ना। तो क्या बचेगा, पहले वन वाले को लिख लेते हैं, एम वन और माइनस एम टू, ठीक है। अब देखिए ए हमें कैलकुलेट करना है, क्या चाह रहे हैं हम, ए कैलकुलेट करना। भाई या तो आप ए कैलकुलेट कर लीजिए या फिर आप टी कैलकुलेट कर लीजिए, दोनों ही चीजें निकालनी है, पहले किसी को भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल तरीका था कि जब आप एडिशन करते हैं तो आप यहाँ से एक्सेलरेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए acceleration A is equal to G bracket में M one minus M two whole divide by M one plus M two, ठीक है। बाकी इसको आप एक बॉक्स में बंद कर दीजिए। तो ये आपने एक्सेलरेशन फाइंड आउट कर लिया है। एक्सेलरेशन कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है ये चीज़ हमें याद रखनी होगी, ठीक है। हम यहाँ पर लिख सकते हैं इसको, हमें क्या फाइंड, फाइंड करना है Connected Motion के जरिए, एक्सेलरेशन एंड टेंशन, ठीक है। तो एक्सेलरेशन और टेंशन ये दो चीजें हम यहां पर कैलकुलेट करके चल रहे हैं। तो याद रखिए जब आप एडिशन करते हैं फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन का, तो यहां पर हमारे पास जो आंसर निकल कर आता है कि भाई एक्सेलरेशन क्या होगा, बिल्कुल सिंपल है।
लेकिन ये चीज़ आपने नोटिस की होगी, ये सारी चीज़ें ईजी लग रही हैं, कैलकुलेशन वगैरह इतनी कुछ नहीं है, है ना। लेकिन क्या होता है कि हमारे पास जो दो इक्वेशन बन रही है ना Connected Motion के डायग्राम का इस्तेमाल करके, वो थोड़ा सा आपको ध्यान से करना होगा, है ना। तो फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन किस तरह बनाई गई है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अब हमें एक चीज़ और कैलकुलेट करनी है। देखिए एक्सेलरेशन तो हमने निकाल लिया है कि भाई एक्सेलरेशन कितना आया, जी ब्रैकेट में फिर आगे m one minus m two, और ये जो चीज़ इधर थी एल एच एस की तरफ, ये आपका आर एच एस में चली गई है डिवाइड बाय होकर, और m one plus m two. Next हमें कैलकुलेट करना है टेंशन। टेंशन एक तरह की फोर्स होती है जो स्ट्रिंग में डेवलप हो रही है, लेकिन कब डेवलप हो रही है, जब कोई दो बॉडी सेम मास की नहीं है, अलग अलग मास की है, जिसमें हमने फर्स्ट बॉडी का मास ग्रेटर लिया है इन कंपैरिजन सेकंड बॉडी के। ठीक है, चलिए देखते हैं अब एक बार। अब हमें देखिए टेंशन कैलकुलेट करने के लिए, जैसे हमने एक्सेलरेशन को फाइंड करना था तो हमने क्या किया, आपने एडिशन कर दिया फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन का। आप जरा सोचिए एक बार, ये फर्स्ट इक्वेशन है, सेकंड इक्वेशन है, हमें क्या कैलकुलेट करना है, टेंशन कैलकुलेट करना है। तो हम किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, एक काम करते हैं, इसको डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि सब्सट्रैक्शन से काम नहीं चलेगा ना। ठीक है, डिवाइड करते हैं, लिखते हैं एक लाइन यहाँ पर ऑन डिवाइड, पर कौन से इक्वेशन को किससे डिवाइड करें, फर्स्ट को सेकंड से कर सकते हैं, हाँ ठीक है। On dividing first by second equation, ठीक है। अगर आप फर्स्ट को सेकंड इक्वेशन से डिवाइड करते हैं, देखते हैं फिर क्या आता है ना। फर्स्ट इक्वेशन ये है हमारे पास, सेकंड इक्वेशन ये है, तो पहले फर्स्ट को लेते हैं, m one A divide by m two A is equal to next m one G minus T M two G, अच्छा इसमें टी माइनस आएगा ना, T minus M two G. ये हमारे पास इक्वेशन हो गई है ना, फर्स्ट वाला राउंड, ये सेकंड वाला राउंड है ना। इसमें आप ए से ए कट जाएगा, कैंसिल आउट हो गया, ये बचता क्या है, अब जो भी हमारे पास रिमेनिंग पार्ट है आप उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करना होगा, है ना, इधर से इधर ऐसे मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको।
तो M one T minus M one M two G, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई हो गई है, is equal to M one M two G, ठीक है, और इसमें फिर हम लिख देते हैं इसको एम टू टी। क्लियर। अब देखिए क्या हो सकता है यहाँ पर, ये चीज़ें अच्छा कैंसिल आउट तो देखो नहीं हो पाएंगी, है ना, क्योंकि ये माइनस में है, इधर प्लस में है। अगर हम इसको शिफ्ट करेंगे ना इधर की तरफ तो माइनस वाला साइन चेंज हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, तो ये तो दोनों चीज़ें सेम हो जाएंगी, तो ट्वाइस कर देंगे इसका ना, कि भाई ट्वाइस ऑफ इतना, और इसको इधर ले आते हैं, एम टू टी को इधर ले आते हैं, फिर हम टी कॉमन ले पाएंगे, ठीक है ना। देखिए आप M one T plus plus हो जाएगा ये क्योंकि माइनस था, M two T is equal to twice of M one M two G, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप और last step, T is equal to, T हमने कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचेगा, M one plus M two बचेगा ना, ये M one plus M two जो होगा इसको मल्टीप्लाई में रखेंगे हम, लेकिन दूसरे साइड जाकर कैसा हो जाएगा, divide by two M one M two G whole divide by कितना, M one plus M two, ठीक है। तो ये हमने टेंशन फोर्स कैलकुलेट कर ली है इसको, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक्सेलरेशन हमने फाइंड आउट कर लिया है और टेंशन फोर्स भी कैलकुलेट कर ली है। तो देखिए ये Connected Motion का टारगेट था कि कितना एक्सेलरेशन है और कितने टेंशन फोर्स यहाँ पर डेवलप हो रही है, तो वो फाइंड करने के लिए आप देखिए कैलकुलेशन तो करना आसान होता है, लेकिन जिस फार्मूले के ज़रिए आप कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो फार्मूला फाइंड आउट करना होता है। डेरिवेशन का मतलब होता है कि फार्मूले को कैसे हम निकाल सकते हैं किसी डायग्राम के ज़रिए, कुछ लॉजिक लगाकर, कुछ रूल्स को अप्लाई करके, और जब हमारे पास ये फार्मूले तैयार हो जाते हैं फिर हम इनका इस्तेमाल करते हैं कैलकुलेशन पैटर्न के लिए। तो video को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और प्लीज़ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को ऑन रखिए, जिससे कि videos टाइम टू टाइम आपके पास अपडेट होती रहें, पहुंचती रहें, और video को अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाइए जिससे कि वो भी इस टॉपिक का बेनिफिट इसको समझ सके कि Connected Motion क्या है और कैसे हम इसको अपनी डेली लाइफ में होते हुए देखते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।